हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के Periodic Assessment 3 को सॉल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है फिल द ब्लैंक्स। तो यहाँ पर आपको ब्लैंक्स फिल करने हैं। फर्स्ट है द रैबिट हैड आइज, खरगोश की कैसी आंखें थी? तो यहाँ पर ऑप्शन है पिंक या फिर ब्लू। तो कैसी आंखें थी? पिंक कलर की। तो यहाँ पर लिखेंगे पिंक, गुलाबी आंखें थी। नेक्स्ट है इज योर फेवरेट फूड। तो यहाँ पर जो है आपको क्वेश्चन वर्ड यूज करना है, तो व्हाट आएगा या फिर हाउ आएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे हम what. What is your favourite food, आपका पसंदीदा फूड जो है वो कौन सा है। Next is I know a little boy. तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं क्यूरियस और बिग। तो यहाँ पर लिखेंगे हम क्यूरियस, मैं एक छोटे जिज्ञासु लड़के को जानता हूँ। नेक्स्ट है Nasruddin began to no one can match my skill in archery. यहाँ पर जो है ऑप्शन दिए गए हैं बोस्ट और क्राई। नसरुद्दीन ने क्या करना शुरू कर दिया, रोना शुरू कर दिया या फिर डींगे मारना। तो यहाँ पर लिखेंगे हम boast. Nasruddin began to boast no one can match my skill in archery. अब यहाँ पर नेक्स्ट है write T for true and F for false. यहाँ पर जो सही है उसके लिए आपको टी लिखना है, यानी कि ट्रू के लिए टी लिखेंगे और फॉल्स के लिए एफ लिखेंगे। तो फर्स्ट है यहाँ पर googly is a term use in the game of football. Googly जो है एक फुटबॉल में यूज किए जाने वाला टर्म है, तो ये गलत है। गूगली जो टर्म है उसे हम क्रिकेट में यूज करते हैं, तो यहाँ पर फॉल्स लिख देंगे। नेक्स्ट है the boy wants to know what makes the clouds. बच्चा जो है जानना चाहता है कि बादल कैसे बनते हैं, तो बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर टी लिख देंगे यानी कि ट्रू लिखेंगे। Next is Alice saw a frog hopping by. Alice ने जो है एक हॉपिंग उछलते कूदते मेंढक को जाते हुए देखा, तो ये गलत है, यहाँ पर फॉल्स लिखेंगे। नेक्स्ट है Nasruddin was a good hockey player, तो ये भी गलत है। तो यहाँ पर जो है क्या दिया गया है कि नसरुद्दीन हॉकी प्लेयर यानी कि अच्छा हॉकी प्लेयर था, तो ये फॉल्स है, क्योंकि जो चैप्टर है उसमें नसरुद्दीन को केवल आर्चरी गेम से रिलेटेड बताया गया है ना, उसमें भी ये नहीं बताया गया है कि वो आर्चरी में अच्छा था, तो यहाँ पर हम एफ लिख देंगे। नेक्स्ट है write two sentences about the importance of outdoor games. यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आउटडोर गेम्स होते हैं जिन्हें हम बाहर खेलते हैं उनके बारे में आपको दो सेंटेंस लिखने हैं, उनके महत्व के बारे में, उनके इंपॉर्टेंस के बारे में। तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे कि for an example outdoor games gives us an opportunity to learn new things. जो आउटडोर गेम्स हैं वो हमें नई नई चीज़ों को सीखने के लिए अवसर देते हैं, यानी कि मौका प्रदान करते हैं। It help in physical development, ये हमारे शारीरिक विकास में मदद करते हैं। It strengthens our motor skills, जो हमारी मोटर स्किल्स होती हैं उन्हें ये स्ट्रेंथन करते हैं, इट मीन्स मजबूत करते हैं। तो आप इस तरीके से आउटडोर गेम्स के बारे में लिख सकते हैं।
Now question is complete the sentence by adding a full stop और क्वेश्चन मार्क। यहाँ पर इट मीन्स आपको जो है पंक्चुएशन करना है, तो आपको क्वेश्चन मार्क और फुल स्टॉप यूज करना है। जैसे कि आई लव आइसक्रीम, मुझे आइसक्रीम बहुत पसंद है, तो यहाँ पर आप क्या यूज करेंगे, फुल स्टॉप। सेंटेंस कंप्लीट हो गया। Next is when is your birthday, आपका बर्थडे कब है, यानी कि आपका जन्मदिन कब है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन किया गया यानी कि पूछा गया है कि आपका बर्थडे कब है, तो यहाँ पर क्वेश्चन कर रहे हैं तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। तो आप इस तरीके से क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। नेक्स्ट है शॉर्ट आंसर्स, यहाँ पर आपको शॉर्ट आंसर्स देने हैं। Question is name one rhyming word for each of the following words. यहाँ पर जो है कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, उनके लिए आपको केवल एक एक राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं, यानी कि सेम साउंड वर्ड्स लिखने हैं। जैसे कि फर्स्ट है वाई, तो वाई का राइमिंग वर्ड है साई, तो यहाँ पर साई लिख देंगे। नेक्स्ट इज नो, तो नो का राइमिंग वर्ड होता है स्नो, तो यहाँ पर लिखेंगे स्नो। स्नो कहते हैं बर्फ को। Now question is write down questions using the given question words. यहाँ पर कुछ क्वेश्चन वर्ड्स दिए गए हैं जिनको यूज करके आपको क्वेश्चंस लिखने हैं। जैसे कि फर्स्ट वर्ड है वाई, वाई कहते हैं क्यों को, तो इसका यूज करते हुए क्वेश्चन लिखेंगे आप। जैसे कि आप लिख सकते हैं for an example, why are you late today, आज आप लेट क्यों हैं। नेक्स्ट है व्हाट, व्हाट यानी कि व्हाट का मीनिंग होता है क्या। व्हाट इज योर नेम, आपका क्या नेम है। तो आप इस तरीके से क्वेश्चंस यहाँ पर लिख सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट है describe in your own words the garden that Alice saw. अब आपको यहाँ पर क्या करना है, एलिस ने इस गार्डन को देखा था, उसके बारे में उसे जो है आपको अपने शब्दों में डिस्क्राइब करना है, इट मीन्स लिखना है, बताना है। तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे कि Alice saw the most beautiful garden from the doorway. Alice ने जो है दरवाजे से एक बहुत ही प्यारे सुंदर गार्डन को देखा। It was filled with different colours of beautiful flowers. इसमें जो है रंग बिरंगे बहुत ही सुंदर अलग-अलग तरीके के फूल थे। इट मीन्स यह अलग-अलग तरीके के बहुत सुंदर फूलों से भरा हुआ था। There was also a cool fountain inside. इसके अंदर एक ठंडा सा, एक प्यारा सा अच्छा फाउंटेन भी था। Which sprinkled fresh and cool water. उसका जो ठंडा पानी था, फ्रेश पानी था, वो चारों तरफ गिर रहा था। इट मीन्स उसका जो ठंडा ताज़ा पानी था वो चारों तरफ छिड़काव कर रहा था। तो आप इस तरीके से अपनी इस Assessment शीट को कंप्लीट करेंगे। तो इसी के साथ आपकी Assessment शीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Assessment शीट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.